नमस्कार, स्वागत है आपका NewsroomPost में। मैं हूं आपके साथ रोशनी सिंह। भाजपा की तरफ से पीएम मोदी आजकल विधानसभा चुनाव को लेकर प्रचार प्रसार में जुटे हुए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पंजाब दौरे पर हैं। उन्होंने शनिवार को अमृतसर के ब्यास स्थित radha soami satsang के प्रमुख बाबा gurinder singh dhillon से मुलाकात की। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले पीएम मोदी का यह दौरा कई मान्या में अहम बताया जा रहा है। दरअसल डेरा ब्यास के पंजाब के साथ-साथ हिमाचल प्रदेश में भी काफ़ी असर है। डेरा ब्यास के फॉलोअर्स बड़ी संख्या में हिमाचल प्रदेश में भी मौजूद हैं। इससे पहले इसी साल पंजाब विधानसभा चुनाव से पहले भी पीएम मोदी ने डेरा ब्यास मुखी से मुलाकात की थी। तो चलिए जानते हैं कि आखिर क्या है राधा स्वामी ब्यास और इसकी स्थापना क्यों है इतनी प्रसिद्ध। राधा स्वामी डेरे का पंजाब के साथ हिमाचल प्रदेश और हरियाणा में खास महत्व है। इसके फॉलोअर्स देश विदेश तक फैले हैं। राधा स्वामी डेरे की स्थापना अठारह सौ इक्यानवे में बाबा जयमल जी ने की थी। इस डेरे ने वैसे तो राजनीति से दूरी बनाकर रखी है, लेकिन बड़े स्तर पर इसके कई नेता समर्थक हैं। कांग्रेस नेता महेंद्र सिंह केपी भी इसके फॉलोअर्स हैं। पंजाब के पूर्व सीएम चरणजीत सिंह चन्नी भी कई बार यहां आकर इनका आशीर्वाद ले चुके हैं। धर्मशाला के पालमपुर के पड़ौर में डेरा ब्यास का सबसे बड़ा आश्रम है। इसकी जमीन को लेकर पिछले कई साल से विवाद चल रहा है। इसके अलावा सोलन में भी इसका बड़ा आश्रम है। इनमें पूर्व और मौजूदा मुख्यमंत्रियों के साथ विभिन्न दलों के दिग्गज नेता अक्सर हाजिरी लगाते रहते हैं। चुनाव आते ही पंजाब और हिमाचल में डेरा ब्यास के आश्रमों में नेताओं का पहुंचना शुरू हो जाता है। एक सौ तीस साल पुराना radha soami satsang beas एक आध्यात्मिक केंद्र है। अमृतसर शहर से तैंतालीस किलोमीटर दूर ब्यास नदी के किनारे पर बनाया गया है। वर्तमान में दुनिया के नब्बे देशों तक डेरे का विस्तार किया जा चुका है, जिसका किसी राजनीतिक दल से कोई सरोकार नहीं है। राजनीति से जुड़े कई दिग्गज डेरा ब्यास में हाजिरी लगाते हैं। यही वजह है कि डेरा ब्यास राजनीति से जुड़े दिग्गजों के लिए महत्वपूर्ण स्थान रहा है। उनके यहाँ पहुंचने के बाद राजनीतिक मान्यताएं भी तलाशे जाते हैं। पंजाब चुनाव से पहले जब pm narendra modi radha soami satsang डेरे से मुखी बाबा gurinder singh dhillon से मुलाकात करने पहुंचे थे, तब भी इसके कई मायने सामने निकाले गए थे। बाबा गुरविंदर सिंह राधा स्वामी ब्यास के पांचवें प्रमुख हैं। पिछले बत्तीस सालों से वह डेरा प्रमुख की जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। बाबा गुरविंदर सिंह का जन्म पंजाब के मोगा में हुआ और शुरुआती दौरे की पढ़ाई हिमाचल प्रदेश में हुई। इनका परिवार खेती किसानी से जुड़ा हुआ है। उच्च शिक्षा के लिए पंजाब आए और पंजाब यूनिवर्सिटी से कॉमर्स में ग्रेजुएशन किया। बाबा गुरविंदर सिंह के दो बेटे हैं, गुरुप्रीत सिंह ढिल्लों और गुरु कीरत सिंह ढिल्लों। पीएम मोदी हिमाचल प्रदेश का चुनावी दौरे काफी महत्वपूर्ण है।
वो 5 नवंबर को हिमाचल के सुंदरनगर और सोलन में रैलियों को संबोधित करेंगे। यहाँ पीएम मोदी सबसे पहले सुंदरनगर में और फिर दोपहर के बाद सोलन में जनसभा को संबोधित करेंगे। इससे पहले पीएम मोदी के डेरा ब्यास जाकर इसके प्रमुख से मुलाकात करने के खास मायने हैं। इसके जरिए पीएम मोदी राज्य में डेरे के फॉलोअर्स को खास राजनीतिक संदेश देना चाहते हैं। डेरे ब्यास के पैरोर स्थित आश्रम विवादों में घिरा हुआ, इस पर 648 कनाल भूमि पर चाय बागान को खत्म करके वहां राज्य सरकार की अनुमति के बिना बड़े शेड का निर्माण करने का आरोप है। इसकी शिकायत हिमाचल हाई कोर्ट में की गई है। हाई कोर्ट के निर्देश पर इसकी जांच भी चल रही है। ऐसे में पीएम मोदी के डेरे मुखी से मुलाकात इसके फॉलोअर्स के एक सकारात्मक संदेश देगा, साथ ही चुनाव में बीजेपी के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।